सो गाइस, अगर आपका भी Snapchat में फ़ोटोज़, वीडियोस या स्नैप्स किसी भी रीज़न से डिलीट हो गया है या फिर गायब यानी डिसअपेयर हो गया है, तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि आज के इस वीडियो में मैं जो भी पॉसिबल वेज एंड ट्रिक्स बताऊंगा जिसका यूज़ कर आप भी आसानी से Snapchat के डिलीटेड फ़ोटोज़ और वीडियोस रिकवर कर सकते हैं, चाहे आपकी गलती हो या फिर ना हो। इस वीडियो में बहुत ही कमाल का ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिससे आपका ये इशू भी सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो को बिल्कुल कंप्लीट वॉच करें ताकि आपको भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो Snapchat पे जो सबसे बड़ी रीज़न होती है फ़ोटोज़ वीडियोस डिलीट होने का, वो होता है बग्स की वजह से, यानी कि Snapchat picture deleted due to bugs. तो फ्रेंड्स इसमें बेसिकली आपका जो फ़ोटोज़ होता है Snapchat में कुछ बग्स है इशू की वजह से डिलीट हो जाता है और कभी-कभी आपको पिक्चर पूरा ब्लैंक या फिर कुछ दिखता ही नहीं है या फिर ओपन ही नहीं होता है। तो फ्रेंड्स इस तरह का इशू को सॉल्व करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको Snapchat की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। Then friends उसका सिंपली यहाँ पर आपको आपके बिटमोजी को टैप यहाँ पर करके यहाँ पर इस तरीके के प्रोफाइल में यहाँ पर आ जाना है। Then friends simply यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक सेटिंग्स का ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलेगा। तो गाइस सिंपली आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन को टैप कर लेना है। तो फ्रेंड्स आप जैसे सेटिंग्स वाले पेज में आते हैं सिंपली आपको आपका पेज को स्क्रॉल डाउन करके नीचे यहाँ पर चले आना है। तो गाइस आप जैसे यहाँ पर नीचे आते हैं तो आपको एक ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलेगा आई स्पॉटेड are bug का। तो फ्रेंड्स सिंपली आपको इस वाले ऑप्शन को टैप कर लेना है। Then guys आपको यहाँ पर ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलेगा मेमोरीज का थर्ड नंबर में, सिंपली आपको इसमें टैप कर लेना है। Then guys आपको यहाँ पर सबसे नीचे यहाँ देखने मिल रहा है चूज टॉपिक का। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इसको टैप करके सेलेक्ट यहाँ पर कर लेना है कि आपका जो यहाँ पर है इशू यहाँ पर वो मेमोरीज यहाँ पर लोड नहीं हो रहा है या फिर आपका मेमोरीज मिसिंग है। तो सिंपली आपको इसको सेलेक्ट यहाँ पर कर लेना है अपने इशू के यहाँ पर हिसाब से। Then friends आपको यहाँ पर एग्जैक्ट बताना है Snapchat की टीम को कि आखिर आपको इशू यहाँ पर क्या देखने मिला है। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है I lost my memories due to bugs, please solve my issue. तो फ्रेंड्स आपको जो भी यहाँ पर इशू यहाँ पर आ रहा है सिंपली आप यहाँ पर अपने हिसाब से एक्सप्लेन कर ले। Then यहाँ पर आपको ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलेगा ऐड अटैचमेंट का। तो गाइस आपका यहाँ पर जो भी इशू है, अगर मेमोरीज लोड नहीं हो रहा फिर कुछ भी इशू है, उसका एक स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले लें एंड ऐड अटैचमेंट वाले ऑप्शन को टैप करके उस स्क्रीनशॉट को यहाँ पर अटैच कर लें। तो गाइस आप जैसे यहाँ पर कंप्लीट यहाँ पर कर लेते हैं सिंपली यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन को टैप यहाँ पर कर दे। तो गाइस आप जैसे यहाँ पर सबमिट यहाँ पर कर देते हैं उसका फ्रेंड्स आपको साथ साथ ही आपका जो Snapchat का एप्लीकेशन है उसको अपडेट यहाँ पर कर लेना एंड साथ साथ ही उसका अपडेट को चेक करते यहाँ पर रहना। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट कुछ अपडेट्स यहाँ पर आने के बाद Snapchat का आपका जो इशू यहाँ पर देखने को मिला बग्स की वजह से, जिसकी वजह से आपका फोटोज़, मेमोरीज है, वीडियोस यहाँ पर नहीं आ रहा है, फिर लोड नहीं हो पा रहा है, फिर मिसिंग है, वो सारे सारे यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको मेमोरीज यहाँ पर जो है यहाँ पर वो बग्स की वजह से यहाँ पर कुछ इशू यहाँ पर आपको देखने मिल रहा है। तो, तो जो सेकंड सबसे बड़ा रीज़न होता है Snapchat पर फोटोज़ या वीडियोस डिलीट या फिर डिसअपेयर होने का, वो होता है picture deleted due to log out और from by my own mistake.
यानी कि फ्रेंड्स अगर आपने Snapchat पर फ़ोटोज़ क्लिक किया है एंड आपका जो फ़ोटो यहाँ पर वो बैकअप होने से पहले आपने Snapchat के एप्लीकेशन को डिलीट कर दिया है या फिर अपना यहाँ पर अकाउंट को लॉग आउट कर दिया है, तो गाइस इस सिचुएशन में भी आपका जो फ़ोटो यहाँ पर आपने क्लिक किया था वो एक्चुअल वे में बैकअप हुआ ही नहीं था। यानी कि फ्रेंड्स आपका जो फ़ोटो आपने क्लिक किया वो यार डिलीट तो यानी डिलीट और गायब तो होना ही था। तो फ्रेंड्स अगर आपके साथ भी ऐसा हो या फिर अगर आपने जानबूझकर फिर किसी भी रीज़न से फ़ोटो को डिलीट कर दिया और आप चाहते हो कि उसको रिकवर करना है, तो फ्रेंड्स फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर चले जाना है अपने किसी ब्राउज़र में एंड ब्राउज़र में यहाँ पर जाने के बाद सिंपली यहाँ पर सर्च करना है आपको आदित्य ज्ञान। जैसे कि मैं यहाँ पर टाइप किया हूँ, सिंपली आपको सर्च कर लेना है। तो गाइस आप जैसे ही आदित्य ज्ञान यहाँ पर सर्च करते हैं, सिंपली आपको फर्स्ट वाला जो वेबसाइट है Aditya Gyan dot com, simply आपको उसको टैप कर लेना है। इसकी मैंने यहाँ पर टैप किया है। देन फ्रेंड्स आप जैसे इस वाले वेबसाइट में यहाँ पर आते हैं, सिंपली आपको सर्च वाले ऑप्शन में टैप करके यहाँ पर सर्च कर लेना है Snapchat डिलीटेड फ़ोटोज़ का। जैसे कि मैं यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ Snapchat डिलीटेड फ़ोटोज़ का, तो आप जैसे सर्च करते हैं सिंपली आपको सर्च यहाँ पर कर लेना है। एंड उसके फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरीके का फर्स्ट ब्लॉग यहाँ पर देखने मिल रहा होगा, how to recover Snapchat deleted photos 2024 का। तो सिंपली आपको इस पर टैप यहाँ पर कर देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर टैप किया है। तो जैसे ही आप इस वाले ब्लॉग में यहाँ पर आते हैं, सिंपली आपको नीचे चले आना है। एंड जैसे फ्रेंड्स आप नीचे यहाँ पर आते हैं तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलेगा, सेकंड एंड थर्ड में, recovery application first, recovery application second का। तो गाइस आपको करना यह है कि आपको इस वाला जो यहाँ पर Recovery एप्लीकेशन फर्स्ट है एंड सेकंड है उसको यहाँ पर टैप करके यहाँ पर एक आपको सिंपली एक हल्का सा एक, एक दो सेकंड का यहाँ पर टास्क मिला होगा, उसको जैसे ही आप कंप्लीट यहाँ पर करते हैं आपको दोनों एप्लीकेशन को यहाँ पर इंस्टॉल कर लेना है, सिंपली लिंक वाले ऑप्शन को यहाँ पर टैप करके। तो गाइस आप जैसे यहाँ पर एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हो, उसके गाइस आप जैसे फर्स्ट वाले एप्लीकेशन को ओपन करते हैं एंड सिंपली उसके बाद आपको कुछ परमिशन यहाँ पर देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि इस एप्लीकेशन जो मैंने दोनों एप्लीकेशन आपको बताया उन दोनों का यूज़ करके आप आसानी से आपके गैलरी में जो भी फ़ोटो आपने डिलीट किया हो या फिर किसी भी एप्लीकेशन पे आपने किसी फ़ोटो को पहले रखा हो लेकिन वो डिलीट हो चुका है, आप आसानी से इनको यहाँ पर रिकवर कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। सिंपली गाइस मैं यहाँ पर डीप स्कैन वाले ऑप्शन में आया हूँ एंड यहाँ पर जो भी फोटो मैंने डिलीट कर दिया था अपने गैलरी से या फिर किसी भी एप्लीकेशन से, वो आसानी से यहाँ पर रिकवर हो रहा है। अगर आपका वीडियोस है तो वीडियोस में सिंपली टैप करके वीडियोस भी यहाँ पर रिकवर कर सकते हैं। एंड गाइस मैंने जो यहाँ पर आपको सेकंड एप्लीकेशन बताया वो बिल्कुल सेम ही है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको शो यहाँ पर कर देता हूँ सेकंड एप्लीकेशन कैसे वर्क करता है यहाँ पर। तो गाइस सेकंड एप्लीकेशन में यहाँ पर आने वाले सिंपली यहाँ पर आपको जो भी चीज़ रिकवर करना है, फोटो रिकवर करना है तो फोटो स्कैन करें, वीडियो स्कैन करना है तो वीडियो स्कैन करें। जैसे कि मैं यहाँ फोटो स्कैन पर टैप करता हूँ, सिंपली अलाउ वाले ऑप्शन को टैप करके कुछ परमिशन मांगी जा रही है। सिंपली यार आपको यहाँ पर परमिशन यहाँ पर दे देना है। और उसके बाद फ्रेंड्स आपके यहाँ पर डिवाइस में जो ये फोटो हो गया या फिर वीडियो हो गया आपने डिलीट ऑलरेडी करके रखा है वो सभी यहाँ पर स्कैन होगा। आप भी इन स्टेप्स का यूज़ करेंगे, यानी कि आप भी इन दोनों एप्लीकेशन का यूज़ करके आसानी से Snapchat के डिलीटेड फोटोज़, वीडियोस या फिर कुछ भी फाइल यहाँ पर रिकवर यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन या फिर डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट से पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे Instagram या फिर Snapchat पे कॉन्टैक्ट भी यहाँ पर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसी अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें।